लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइटिन को प्रेस करें करें लेटेस्ट से बेट अनल्स कुष्भार ॉ emotional आए हम आए हम आए है अवे नहीं पाति आए हम इस खाया है बाल बाल हम बदो कर दो प्रप्राइब लूब रखने कि अजड़ साथ कि अजड़ी मुश्डरा हो लूब लूब हुआ है में आने हुआ, मुझी धैस को wykor Dublin जमना हुआ हाइध रही में हम कुछा आना हिए क्लबना जमनी आन समयादी इसमें हसने की क्या बात है हसने रोने पी किस का बस है बाबु जी हसने वाली बात हो तो हसी आई जाती है बहुत प्यासे लगते हो देखने में तो पढ़े लिखे लगते हो लेकि लिखना भी नहीं जानते कि पानी पानी में फर्क होता है शहरी होना क्या मतलब यह कि यह पीने का पानी नहीं है गंदा है यहां आओ अगया यह लो यह हमारे गाओं के सब से मीठी कुए का पानी है वाकिप बहुत मीठा है गन्य के खित के आसपास वाले कुएका होगा वैसे तुम यहां की रहने वाली हो तो तुम्हें इस इलाके की सब जानकरी होगी हाँ हाँ क्यों नहीं हम तो यहां के चप्पे चप्पे से वाकिफ हैं यहां के नदी नाले पेड़ पहार सब बाबुज प्राश्पर एक पैसे की प्यास तो बजा दी तुमने अब एक भट्के हुए मुसाफिर को रास्ता भी दिखा दो रास्ता तो हम बता ही देंगे लेकिन पहले यह तो पता चले कि तुम्हें जाना कहा है किशिंगर तब तुम सच्पुश रास्ता भटक गए हो लेकिन तु किसमत अच्छी है जो हम तुमको मिल गए आओ हम रास्ता दिखाते हैं देखो यहां से सीधे बिलकुल सीधे पीस पचीज कदम जाने पर काइने हाथ की तरफ मुड़ जाना तस बारा कदम जाने पर एक जामुन का पेड़ मिलेगा फिर बाए वहां थोड़ी धलान पड़े होतरने के बाद बिलकुल सीधे चले जाना पास्त आगया कीशिंगर समझ गया ना बिलकुल सीधा रास्ता है अधन्यमत पानी के लिए और यह सीधे रास्ते के लिए नमस्ते निवस्टे पिलकुल सीधा रास्ता है लुष्ष्णे प्रब्सक्राइब चुल जार जा почकत जाहा दे जाहार देटाध माला देटव मना आइा जाया देटऑ्ट है करने मुझे yn आको द domains्के ते डिर्ट आलने, या सो है कुझ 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 बाती है last application कुझ कुझ तुझ पुछ यह खाने जा जा ब॓द दे खाने कि निएले इन लोगाइव उनी जा जा बड This हा को कुझ बड़ से अड़ी भेख रहा हूँ कि कद्या है कर दो कर दो कर दो कर दो स्क्राइब नटे जया हमनुट से भारें हमक लारें मता किरा बारें बारें दीर किरा अग्यों नटोज को लिए चेसी इसे ऐसी दोपा स्वों कि भारें लारें on दूरियों ही रहते जुम शको चलाएगा, चेन तुझे आएगा, चेन तुझे आएगा तुझे आएगा, तुझे आएगा, पोरियों हीवज, तुझे आएगा, चेन तुझे आएगा, चीआखा Lipa जा गई माना दा, जा जारे जारे, जा गई माना जारे, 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 बाबा, बाबा, पेरा शंकर आ गया आगया मेरा शंकर मुझे भगवान पर धरोसा है उसे आना ही था लेकिन बाबा, उसने मुझे पहचाना नहीं परेशान मत हो बेटी जब तुम्हारा सच्चा प्यार उसे खिच कर यहां ले आया है तो वो तुम्हे पहचान भी लेगा और उसे तुम्हारे पिछले जन का प्यार भी याद आजाएगा अब सच कहरें बाबा, उसे सब कुछ याद आजाएगा मुझे पहचान लेगा ना? हाँ हाँ बेटी, वो तुम्हे अवश्य पहचानेगा जब तुम्हे अपने पिछले जन का प्यार याद है तो भला वो कैसे बुला सकता है हाँ बाबा, मुझे सब कुछ याद है सब वो दिन भी चबरानी मा के बुलाने पर वो पहली बार हवेली में आया था ली जी आगे ही आपकी मंजर अब मेरा काम खत्या, मैं चलता हूँ वो अपकी मैं जी लार हूँ होआँ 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 हमस्त क्ण आग मननननन मलता हूए कि अर्ब तरजके जो और वो ऐसे सकता है कि अर्छ सिस्टीं प्राइब कि अर्छ से खुआ यूग्ट प्रॉप जाओ यह सब क्या है इम्तिहान तुम्हारे बाजुओं का मैं देखना चाहती थी कि आज भी तुम्हारे बाजुओं में वो दम है यह नहीं गोगा आज से हमारे खास महमान है इन्हें इज़त से अंदर ले आओ आईए है और यह दुम्हारे लुणो कि अंदर खुम्हारे इज़त दृज़त कि यह दिवान जी यहां के सबसे खास आत्मी हमारा सारा कारूबार यही तंदलते हैं और यह है रूपा और रमेश हमारी बड़ी बेहन के बच्चे यहां हमारे साथ यहेते हैं और मुद्षए और दुपाई पैसे और कारुबार के कांकाज में जीवान जी मदद करते हैं कि यह और में हमसे बीक्रा निसे हुआ हम लगवी नोकरा नें की मदब करती हैं इसका नाम मकूल है और इसे तो तो तुम मिली चुके हो गोरों की देख भाय का कांथ इसके जिल्में है यह हमारी बेटी है आओ ती माँ ती माँ इधार आओ प्रानी माँ बहुत खुशी हुए इनसे मिलका लेकिन आपने इनके बारों कुछ भी इनका नाम शंकर है यह शहर में रहते हैं मैंने आप सबको इस बाक इसलिये तक्रीव दी क्योंकि भगाध बात है जो आप सबको बताना जरूरी समझती हूं मैंने सीमे बेटी की शादी शंकर के साथ करने का फैसला कर लिया कर लिया कर दो कि कौन हो तुम है पोपट लाल यानि के पोपट लाल फ्रॉग वाला लेकिन किसमत से पोपट लाल ऐसे बुरे वक्त में अचानक एक शुब समचार हाथ वे आया कि मेरे मामा जी शिरी जुर्मट दास उदास आपके या मुंची है उनको ढूंटे ढूंटे दातर की धोगरें है इंघ फोपटि आपकी चोहत पर आगर अमा संधू आपकी पला तूं नपयों जीदे अजिद ने मामा करें का केया है Д workload कक़ु होट्र इंचीं जी जीदिकिन कॉंचीं कौन अंटित इヤे वहसूं मेरा है लोत प्रसूं के मात मिला है अब इसके किसी बात का बुरा मत मानना, ये बेचारा किसमत का मारा है अब ये कुछ दिन पहले इस बेचारे का बड़ा भाई जिसको ये बहुत चाता था स्वरक्तिदार गया, बगवान को प्यारा हो गया दानिमा उस दिन के बाद इसका दिल और दिमाग इसके काबू में नहीं रहा जब मैंने सुना तो मुझसे रहा नहीं गया, मैंने इस बेचारे को संदेशा भीजा कि बेटा मेरे पास आजा यहां वो हवा बदलेगी तो शायद इसका दिल और दिमाग भी बदल जाए अगर आप किया गया हो तो इसे कुछ दिनों के लिए मैं अपने पास रख लू ठीक है मुझसी जी आप जितने दिन चाहें इन अपने साथ रख सकती है तानिमा यह अभी सफर से आए हो ठके होगे गोगा जी तानिमा मदर मुझे बात करेंगे अभी जाके आराम करो इननके कमरे तक पहुचा दो चलिए ठीक है तागल होगए बुडिया दिमाग खराब हो गया इसका शादी करेगी हां पताने किस लफंगे को पकड़ लाई है लेकिन मेरे दिमाग में यह चक्का समझ नहीं आ रहा है यह सबहें बहार निकलने की तर्कीब हैं, लेकिन मैंने भी कच्छी गोलिया नहीं खेली, अपना हक लिए बिना निकलना तो दूर, खिलूंगी भी नहीं आसे लेकिन हमें करना क्या है? हमें क्या करना है, करने वाले तो यहां और बहुत बैखे हैं, हम तो सिर्फ तमाशा देखेंगे मैं जानती हूँ तुम क्या कहना चाती हूँ, लेकिन मैं जो कुछ कर रही हूँ, सोच समझ कर कर रही हूँ क्या सोच समझ कर रही है, जिस साथ में कुए जानती तक नहीं, जिस मैंने पहले देखा नहीं, कौन है, कहा से आया है, क्या करता है, मुझे कुछ नहीं मालूम, एक ऐसे अजनेभी के साथ आपने मेरी शादी तैय कर दी, ना मुझसे पूछा, ना मेरी सला दी शादी की सिर्फ बात की है, शादी तो नहीं की, और सबके सामने इसलिए की, क्योंकि ये बात फैलाना बहुत जरूरी है, तुम तो जानती हो, कि हमारे उपर किसी वख भी मुसीबत आ सकती है, और मुझे पूरा भरोसा है, कि ये लड़का हमें उस मुसीबत से बचा सकता है, यह यह अकेला अद्मी बचाएगा हमें हां यह अकेला तो महीं जानती है तो क्या आप जानती हैं मैं जानती है अच्छी तरह जानती है यह बाद मैं शेह से वापिस लोग रही थी यह पको जão जिएलो फिएलो जो ऍाउ गेह आप! झ्रहुँंआ जीन आप जटरते पुटिए्ले पहाँ हुख कर दोज़िखने कर दोज़ प्रहिखने कर दोना आपकर प्रहु इस ऐस भी कर, तो हुँ जाया, यह रगा हुँ प्रह आए हुँ गुट्ट, को बमे कर सेंगे ए दोगह हुँ आए यह सो उना, गिक ठी रहा हुँ इस बहुँ ए, इस दोगो है, दो हुआ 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 यह लीजी है बेटा तुमने एन वक्त पर आकर जो हमारी मदद की इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद है इसमें से जितना भी चाहो ले सकती हो तुम जिये मत समझना किआमें तुम्मारे ऐसान की पीमत चोकार हैं अहसान किस बात का यह तुम्मेरा इनसानी फर्ज्थ था हर फर्ज की कीमत नहीं होती दहनें दीजए इस इन्याकिके रहने वाले हो जी नहीं तुकर यहां अकले वीडाने में क्या करेंगी जानकर बस ये समझ लीजिए कि इस दुनिया में मेरा कोई नहीं अगर ऐसी बात है तो तुम हमारे साथ चलो हमें तुम जैसे इमानदार और बहदर आदमी की जरूरत है उस वक्त तो उसने आने से इंकार कर दिया था और आज उसकी मजबूरी उसे यहां कीच लाई है वस्यों समझे बेटे इस वक्त उसे हमारी और हमें उसकी जरूरत है जाओ बहुत रात हो गई जाकि सूजाओ उच्वे भरोसा रखो जाओ बहुत रखो करिंग कि नड़े कि लिए्ग हता है एका कि लागे हैं आगार को जहां और रखएर अगार आगार को जा इुए हो एकारका। झाल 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 यह तो शुरूबात है किस बात के शुरूबात कैसी शुरूबात कौन था यह अदमी मुझे नहीं मालूगा आपके हवेली में क्या हो रहा है यह आपको नहीं मालूम तो और किसे मालूम होगा यह हवेली है यह पागल खाना आते ही आपने मुझे पर एक पहलवान से हमला उसके बाद बिना मुझसे पूछे, सब के सामने मेरी शादी टेकर दी, और अब आधी रात को एक अजनवी आदमी मेरे कमरे में चाकुलेटर घुसाया इतने में ही डर गए मैं ऐसी मामनी बात उसे नहीं डरता लेकिन मैं कोई बली का बकरा नहीं हूँ, जिससे आप किसी की भी भेट चड़ा दें आपके कहने पर मैं चलाया, इसका मतलब यह तो नहीं के अगर तुम चाहो तो जा सकते तुम जाओगे नहीं हाँ, मैं तुम्हारे बारे में सब चाहूँ तुम्हें पुलीस से बचने के लिए सख छुपाने के लिए एक जगह चाहिए और मुझे तुम्हारे जैसा एक बहादूर आदमी एक बात समझ में नहीं है मेरे बारे में इतना कुछ जानने के बाबजू आप मुझे से क्या चाहते है ताकि हमने एक बार पहले भी सीमा की शादी तेकी थी कर दोड़त्ड़ए फंग स्पड़त्ड़क रहले य्थ रहले प्रादी शादी अरन कि अधिए उस दिन मेरा सब कुछ खत्म हो गया कि सीमा के पिता जी की जान बचाने की कोशिश में बेचारे दिवान जी की दोनों टांगें हमेशा के लिए बेकार हो गई अधिन से लेकर आज तक पूरी हवेली में उस डाको का खौफ चाया हुआ है लेकिन उस सीमा सो क्यों शादी करना चाहता है दौलत के लिए इस हवेली के लिए क्योंकि बच्चियाद के मताबिक यह सब सीमा को मिलने वाला है उसके अठारे जन दिन पर उसी दिन सीमा को उठा कर लेजाने के रिगती है यृषए अब ते तुम्हें इस मुला यह की उन्पने की बाद हमीं लगा कि तुम्हीं हमें इस मुसीबत से की मचने हैा गत्र टार्रा का यह लेकिन वहिंग कह आरसे से देखो हमारा आदमी है हमारा सर्दार कैर सिंग का आदमी मार खाक्याया है मार खाक्याया है हवेली से इसकी रेके की कैर सिंग के नाम से कापती है तुटते हुए मुझे हमारा नाम लिया राम जादे तुझे वाद किस काम के लिए रखाता है नजर रखने के लिए तुझे किसे का इसी नहीं लेकिन जब मैंने देगा हवेली में एक नया आदमी आया है तो यहां आदमी आहां तदर इसलिए मुचा क्या का इसलिए जिंदा अगर तू तू ने सोचा और सोचना से पहले यह नहीं सोचा कि तेरे इस रोचने का अज़ाब क्या होगा सर्दार सर्दार मुझे बाप कर दो मुझे गलती होगा सर्दार तूने गलती की यह सिरफ तू जानता और कहर सिंग किसी को माप नहीं करता यह सब जानते हैं है यह नस्वारो आया सब्दार हो कंदेतो मेरी नस्वार की अदिविया है था एसला कर दो इसरा मूझा देगा ताना सोचता है अभी मिजो माप कर दो सब्सक्राइब सारी जिन्दे के कुछी नहीं सुचूंगा, कुछी नहीं सुचूंगा, तरदर अब ये नसवार तुझे माफ कर दे, तो कर दे, मार तौ माफ नहीं करता ठीक आ गई तो ठीक, वरना कसम बंदूग रचके आगाई तो ठीक वर्ना कसम बंदूग की अगाई जब यह सारा मर गया एक मिनट पहले आ जाती तो बच जता बिचारा सारे का दिमाग इने किसमत भी खरागती आज़ारों जी जी सर्दार यह तो मर गया आपकी गोली से कोई बचायर सर्दार नसार तो कदा है वह तो हूँ मगर क्यों सर्दार अब उल्लू के पक्षे आशनी बात तो रही गई ना अब तो पूछ रही बूल गए कि अवेली में जुड़ाया आजमिया है वह कौन है कहां से आया है क्या है यह तो मर गया अब हम किससे पूछेंगे नसारू किससे पूछेंगे नसारू वह कहावत क् में चिडिया पच्टाती है अब पच्टाए हो क्या जब चिडिया चुक गई खेट बिलकुल गलत अरे चिडिया कैसे चुक जाएगी खेट अपना खेट तो आमने नीचे तैखाने में पंतर रखना है वह साड़ा हवेली का वफादाल कुता यह मर जाएगा हां मर जाएगा है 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 अधा बूली गए इसलिए ना जारू इसलिए हम तुझे इतना प्यार करते हैं अच्छा हुआ तुन्हें हमें याद दिला दिया है कि इस बड़ों को जांते नहीं मार ना और रहां इसका जिन्दा रेना बहुत शरूषरा है है और की लगाई हुई है ना पुझे की फिसी के साम ने कि अब लिजी मियम साभ आपका घुड़ा तयार है और साभ आप तो अपने बहादूर पर ही बेढ़ना पसंद करेंगे क्यों नहीं क्यों जिसके बहादूर जैसे साथी हो उसे किसी और की क्या जरूरत है इसमें हसने की क्या बात है कुछ खास तो नहीं पस यूही आपके बहादूर का नाम सुनकर मुझे बच्पन के एक सैली आदा गई उसे कम दिखाई देता था मोटे मोटे ग्लास वाले चश्मे पहंती थी और उसका नाम था सुनेयना अरे बुरा मत मानिए नामों के चत्र में अक्षर ऐसा ही होता है पासवाले गाउं में एक भीकारी रहता है और उसका नाम भी अमीर्चंद है अमीर्चंद की अमीरी पर आपको शक हो सकता है लेकिन मुझे अपने बहादूर की बहादूरी पर बिलकुल शक नहीं यकिन नहीं आता तो आजमा के देख लीजिए आपका शक भी दूर हो जाएगा और ये नामों का हेर फेर भी खातम हो जाएगा नहीं ये बात नहीं है आप से फितनी सी है कि ये ठैरा शेरी घोड़ा तांगा बगई बगई घीचने के लिए तो ठीक है मगर यहां के तेरे मेर आजमा कर देखें अब तो आजमा कर देखें अब तो आजमा नहीं पड़ेगा करें अब करें आप मार से नहीं जरा प्यार से कोशिश की जिए अब मेरे लाट प्यार से पाला है मैंने अपने बहादर को मारेंगी तो बुरा मांझाएगा तो बना दिया है अडीयल नहीं मरील को हो अब तट्टू कहीं का मेरी सलह मानो तो किसी दोबी को दे दो कपड़े वपड़े लादने के काम आ जाएगा है मैंने तो पहले ही कह दिया था ये क्या खाफ दोड़ेगा पालतू है एकदम पालतू हो या पालतू हो अपने सामने सब ठीक हो जाते है पोपड़ा तुम पर लाइगा पोपड़ा जी आप गोड़ सवारी का भी शॉक फरमाते हैं हां राहा है धुद्सावारी क्या कोई भी सवारी हो आप अभी देखिए जैसे इसकी नाजुक नाजुक कमर पर पर वपड़ेगा तो यह तो यह क्या उद्ने लगेगा तब तब तो कमाल हो जाए वरना इस गदेने तो इनके सामने में नाखी कटवा दी थी एक गदा तो आपकी नाख बचाने ही पाया चलो तुछ्रे को भी आगमा लेते हैं वालाट तो फिर देखे आदेखे देखे अभी देखे चल मेरे घोड़े I'm coming and you're going अब तो संभाले ना समझ गया अब क्या ख्याल आपका मेरे स्केटू जबारे में लेकिन पहले तो यह अले पहले वाले की बाद चोड़िए एक शरीफ आजमे का शरीफ घोड़ाई यह बड़ा समझदार है सवारी देखे बात करता है जावस पागर लेकिन तो ठोपट लाल कहा है चलो ठूबते हैं बैठी ने पैदल ही ठीक है ठीक चलिए अख़ कि अबाद करता समय पाद करता थे जाए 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 एप लेगा एप और ऐनिझन करता पार खोड़िए पार भूच को बार कि अजय वह बेचिक प्रहए कि शुगर भादू में आपकी बात का बुरा नहीं माना वरना कि बिचारा पोपिट लाल बेडा गर को तेरा बहादूर के बच्चे साले दोके बास देखने में कुछ और भागने में कुछ साला उल्लू बनाता है खूबसूरण लड़की बैठे तो टुकु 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 और जब मैं बेटा तो आए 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 देख लूँगा मैं तेरे को देख लूँगा मेरी बद्दुआ तुझे अगले जनम में बनाएगी पौपड लाल और मैं बनूँगा बहादूर और फिर मैं तेरे को इसी तरह जंगल में लेकर जाओंगा और तेरी ऐसी हालत करूँगा बलके इससे भी बुरी हालत करूँगा आरे बाहदर मेरी तो यह चटी फिर भी बच गई है तेरी तो यह भी नहीं बचेंगी है अजए हैं अगल टोंदुआ है पिसके भाऊ हैं आए राएष आए आए इफ आए ना कर ए आए अठी ए आए टॉड़ मौ। आए ए लाएँ भाहँ आए ए ए ना आएएजर ए आए मैं और तू, तू और मैं, तो पंची दीवाने, हम प्रेमी मस्ताने, दूनिया से बेगाने, मैं और तू, तू और मैं, तो पंची दीवाने, हम प्रेमी मस्ताने, दूनिया से बेगाने, जलने वाले बला से चले, जलने वाले बला से चले, आजाने मन हम मुहाबच करे, जलने वाले बला से चले, जलने वाले बला से चले, आजाने मन हम मुहाबच करे, जलने वाले बला से चले, आजाने मन हम मुहाबच करे, जलने वाले बला से चले, हो गई ऐसी पैसी, ऐसे आये समाने, हम खिलाये गाने, और दुष्मन गाये गाने, आए, मेरे दिल रुपा, मेरे मिस ठीक हा, एक मैरी दिल रुबा, मेरे नत जीरा लब जुम जुम मस्ति में जुम लू मैं हूँ आशिक तेरा अब कोई कर लेका क्या मैं हूँ आशिक तेरा अब कोई कर लेका क्या दो जवा दिल मिले कुछ नए घुल खिले कुछ महावबत भी हो, कुछ शरायक भी हो क्यों किसी से दुरे जो है दिल में करे प्यार की मस्तियों में बहे जिल में आले बना से चले उड़ना हमने सिखाया और हमको लगया उडाने अरे हम खिलाए डाने और कुछ मन जाए गाने प्यार करेशने प्यार करेशए रिए यार्या उड़ना प्यार करेशए चर अरे करेशना खुष्ट तुझ को मिला, इश्क मुझ को मिला, तु है मेरे लिए, मैं तेरे लिए, सबसे मूँ मोड ले, मुझ से दिल जोड ले, सबसे मूँ मोड ले, मुझ से दिल जोड ले, तेरी बाहे मीनी, दिल को राहे मीनी, मुझ को दुनिया सा क्या है भला वास्ता, कोई चाहे जले, जल आये बर, कोई चाहे जले, जल आये बर, उम्र भर हम युही खुश रहे, जल आये बला से चले पोपट लाल के धुको, ये दुनिया क्या चाने, अरे हम खिलाए दाने, और दुश्मन गाए गाने, मैं और तू, तू आर में दो पंचे दीवाने, हम प्रेमे, मस्ताने, दुनिया से बेगाने, और जले बाने बश्या से चले, आजाने मने हम महापत क्यारे, आजाने मने हम महापत क्यारे हम खिलाए दाने, दुश्मन गाए गाने नहीं चड़ूगा, हम खिलाए दाने, दुश्मन गाए गाने, नहीं चड़ूगा, हम खिलाए दाने, दुश्मन गाए गाने, नहीं चड़ूगा, हम खिलाए दाने, दुश्मन गाए गाने, नहीं चड़ूगा, हम खिलाए दाने हुआ है अपट है जो निया आदमिया है जबार निकालो पर यह है जिसके तुम लोगों को तलाश है वो मैं ही हूँ लोग पर लोग निमॉप का फर्मान आने वाले बली के बक्रे के नाम काहर सिंग का फर्मान तमाचार यह है कि फर्मान पढ़ने के पांच मिनिट के अंदर यह हवेली छोड़कर निकल जाओ अगर जान प्यारी है तो वरना तुम्हारे इस जिसम के कम से कम 400 टुकड़े करके चील कउओं को खिला दिये जाएंगे तमच्दार के लिए इसाइड काफी है से शब कुछल है तुम्हारा कहर सिंग तुम्हारा सरदार कहर सिंग खामका परिशान हो रहा है मुझे पहले कहा होता तो मैं यह आता ही नहीं पांच मिनिट क्या मैं तो दो मिनिट में हावेली खाली करके भाग जाओंगा आपी मरना नहीं चाहता मुझे अपनी जान बहुत रही है कस बासब कि है जन Rs.montene कettes के खामका पॉघ सहा करने कर सक्राओंगा कर बासब आपका पांपका रहा है कर वारार के बासऴंगा मुटक पांके थonta आपके बाने कंचेной का? नहीमर दोस्टके बाद्के एाग % किदर आए वो डाकू किदर आ जिसने पॉपट लाल की ताकत को ललका रहा है हैं सिर्फ चार हम दोस्ट समझे थे कि कम से कम 25 जरूर हों गया तो चार क्या कि दरहसल बात यह है कि जब तक 15-20 मेरे सामने ना हो तो पुझे जोश नहीं आता है अब आई गया तो अरे मरे हुए को क्या मारना शेर कितना भी भूका क्यों ना हो ख्रास नहीं खाता है ना हां समझे शेर जी देखा शेर जी आंजी आपके बस एक लिखने वाली मेशीन थी ना थी क्या है तू दर देख एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा यह लिजे अब मेरा काम हो गया मैं चलता हूं अभी नहीं शेर जी सबसे मुश्किल काम तुमेने आपके टिर्शेर मेरा थे जाले जली छोड़ान कsst चालता है कि यह संख नहीं ईसरी किया नहीं है अगर्याँ बोलड़े तो मैं क्ली और अब्यू अपने नहीं बेदो में नहीं इनंस अज़ान्स अपनिय थैर अद्र थैसी किसे जादो वरना अभी तुम सबको भून डालता एक दो दी चार चार आदमी कहर सिंग के चार आदमी कहर सिंग चालीज टकेट या चारासी खूर बगर आश्तक उसके गंदे पर कोई हाथ नहीं रख पका उसके चार आदमी एक लॉंडे से एक लॉंडे से मार खाके आगए लॉंड आभी हवेली में है अधर अधर जल्दी बता अधर मेंगा है शंकरा का फर्मान डर्पोक कहर सिंग के नाम तरपोक कहर से अच्छा तेरे भेजे हुए बाल तो कुटो का अंजान तेरे सामने है अगर तुने अपनी मा का दूप पिया है तो अगली बार खुद आना आउंगा जरूर आउंगा पर देखता हूं कि हवएली छोड़कर मैं जाता हूं या दुनिया छोड़कर तू मैं है है कि में सब कुशल है और हमेशा रहेगा समझगे ना शंकरा यह तो तब सब्झेर अच्छा लगा नस्वारू लोड़ने का जवाब अच्छा अब उनाद बज़ाएगा तक्राने का बहुत बजाएगा इस वह कहावत क्या है जिसमें जीदर भागता है जब गीदर की मौद आती है तो शहर की तरफ नहीं कि यहार की तरफ पाग्टा है, कि यहार सिंगी तरफ! और जाल सिंगी यहार सिंगी यहार दोस्टा आरे इान Pevit कि यहार दोरा तरव तढ़ heftィ के अ है, कि यहार सी फिर्जोच्ण, यहार, वार भा रहार बाल सिंग circa कि जहार सिंगी इनец n billहता है, कि यहार सल्क्वारा तर्भा ड़ी capaz और उपकृ cit झाल। कर रहसं कर दो नदो कर डिर ज दो खार टार गदो कर दो बन दो कर दो ुए। हुआ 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 है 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 पिता जी आप जुट नालाइक बेवकुफ अपने इंटट पंजियों के साथ तुझे अवेली पर हमला करने के लिए किस्ते गाल था पिता जी मैंने सोचा क्या तूने सोचा तूने लेकिन सोचने के पाहिए ने सूचा किसका अंजाम क्या हो सकता है तुमारी इन वेवकुफियों की वज़से हमारी सालों की मैनत पर पानी भेख सकता है एक लड़के ने जरा सा क्या उक्सा है कि तुमेरी इजारत के बगर पहुंच गया किसी को भी जरा सी इस बात की फनक मिल गई कि कहें सिंग दीवान हुकंद सिंग का लड़का है तो हमारा सालों का बना बनाय खेल उससे जिल बिगर जाएगा गलती हो गई बापू गलती हो गई इसको तो मैं देख लूँगा साप भी मरेगा और लाठी भी नहीं टूटे की समझगिया बापू पिल्कुल समझगिया बापू अब तुम आप कर दे ठीक है ठीक है बेटा ठीक है मैं जो भी कुछ कर रहा हूं तेरे लिए तू कर रहा हूं मेरा क्या है मुझे तो जितनी दुनिया देखनी थी देख ली मेरा तो एक ये सपना है कि तू एक दिल इस हवेली पर राच कर रहे है खैर अब ये बताओ कि उस हवेली के वफादर बुढ़े का क्या हाल है नीचे तैखाने में आराम फर्मा रहा है बापू हम उसकी सेवा का पूरा ख्याल कर रहे हैं जो तो नहीं लगी ना भाई सब्सक्राइब अपनी गंदी जबान से मुझे भाई का यह क्या कह रहे हैं यांप इस दो नहीं को किसे कहा है और जाए बाई को मैं लुगा थोखा दे सकता है मगर भगवान को नहीं एक दिन तुझे अपने कर्मों का फल भुगता ही पड़ेगा तो उसमें क्या है बाई साब वह तो सब को भुगतना पड़ता जैसे कि आप भुगत रहे हैं अगर आपने ह तो नहीं आपके टांगे जाते हैं, और नहीं आजा कोई दिन देखना पड़ता है, मुझे अपने टांगों के जाने का कोई दुख नहीं है, अफसर तो सिर्फ इस बात का है कि मैं मर क्यों नहीं गया, तुम्हारी जैसी मनहुर सुलते देखने के लिए मैं आज तक जिन्दा क्यों हूँ, जिन्दा रखा है भाईसा, इसलिए जिन्दा है, अमबल आपको कैसे मार सकते हैं, लगता है आप भूल गए, लेकिन मैं, मैं नहीं भूला हूँ, और भूलूंगा भी नहीं, मुझे अच्छी तरह याद है वो दिन, से मां के शादी और इस लालाक के साथ, य हिम्मत हुई कहां भाईसाब, हिम्मत पैदा की है, क्योंकि आज कल भिसे जे में खाली हो गई है, और मैंने इसी कौन सी गलत बात कही दी, आखिर रानी जी को भी सीमा के शादी किसी ने किसी के साथ तो करनी है, और शादी के लिए ज़रूरी हो था एक लड़का, जो आपक तुझे अपी इसी वक्त यहां से तक के मार बाहर निकाल देता, तो निकाल सकते हैं, आपका हक है, आप बड़े भाई जो है, लेकिन एक बाद ज़रा धंडे दिमाग के सोचे, आप तो अच्छी तरह जानते हैं कि सीमा की शादी, जिससे भी होगी वो सारी जायदात का माल चुपाउ, जुशा जान ज़ान जाना ? किसा तौर भी बढ़ गाएगी हाँ काका बापू ठीक कहता है है छे भुटा हट्टा कट्टा नौजवान लाखो में एक उपर से आपका भतीजा अरे भाई मुझ में भला बुराई क्या है कोई बुराई नहीं है सिवाइज के-तो अनपढ है जाहिल है चॉर है उचका है और कई बार जएल की हवावी का चुका है तो क्या हुआ जाने वालों की शादी नहीं होती ख्या यह तो मेरा रिकॉर्ड है, जिसे मैं जानता हूँ, आप जानते हैं, मतलब यह कि घर की बात घर में रहेगी, उनको तो नहीं मालूम ना, उनको नहीं मालूम लेकिन मुझे तो मालूम है, और मेरे जीते जी ऐसा हर्गिस नहीं हो सकता, तुम दोनों अपनी मन सूरते लेकर य सबसे बड़ा रुपया, इसको भाई, हतीजा, कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन लगता इसकी नगर भी जायदात पर है, और सारी जायदात अकेले ही हडब कर जाना चाहता है, और थबड, वो थबड मुझे आज भी यादा है, और हमेशा याद रहेगा, और उसी थबड का जवाब देने के लिए, मैंने तुझे आज तक जिन्दा रखा है, और उसका जवाब होगा, कहर सिंग के सार, जीमा की शादी ऐसे क्या देख रही हूँ, देख नहीं रही हूँ, कुछ सोच रही हूँ, क्या सोच रही हूँ, यह सोच रही हूँ, कि माने जो तुम्हारे बारे में कहा था, वो सची था, ऐसी कुछ सी बात कह दी रहानी माने, जो बात कही थी, वो तो मैंने रात को यह देख ली, अच्छे यह तो बताईए, यह गोली-बोली चलाना कहा से सीखा, बस ऐसे ही, तो बस ऐसे ही मुझे भी जो और यह दो आज़े हैं, और यह दो कहा है कि अगली बार जाए, बुद्धाल से आज़े हैं, कि अगली बार जो अगली बार जो अपनी पोज लेकर आए, प्रूप प्रूज। कर दो कर दो... हचाँ! हचाँ! हूचाँ!! कर दो अजिए में मिज वे रही हाँ कर दो कर दो डपाल वे कर दो कर दो प्रवार लगार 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 लगा गार क्योंड़ अर जुक्षराब कि एसनार, जियक KP. कि वियक कि लियक ब विर यदी, ージ हम पम पनाप परिदे लापने। तुम्हें जो दियानी आना चीहता सीमा अपने कमरे में वापस जाओ सुना नहीं तुम्ने मेरा आना इतना बुरा लगा तो फिर मुझे बचाया कि उथा मर जाने ले थे मुझे यह बात नहीं है सीमा इतनी रादगे तुम्हें या किसी ने देख लिया तो क्या सोचे अब चाहे कोई कुछ भी सूचे मुझे किसी की परवा नहीं मुझे सिर्फ इतना मालूम है कि मैं तुम्हार बिना नहीं रह सकती तुमने मुझे ने जीवन दिया है और अब इस जीवन पर अधिकार भी तुम्हारा ही है आज मैं सैसला करके आई हूँ कि मैं शादी तुमसे शादी नहीं यह कभी नहीं हो सकता क्यों नहीं हो सकता आक अल्ग में कमी क्या है कमी तुम में मुझने मैं मैं तुम्हारे काबिल नहीं हूं है किज ए चूंजे सबस्क्राणि की कोशिश तो और बेशे डिरी जिदी कि में कई रख जार जायें mist कुछ है जानोगी तो तुम्हारा फैसला भी बदल जाएगा मैं चाहता था कि मेरा राज राजी रहे अगर अब तुमने मुझे मजबूर कर दिया है तो सुना मेरा भी एक खर था राधा जी ये ठाली लेजा और एगलास पानी लेआ लीजिये लो मा दवाई पीले अरे मा आप दवाई की कोई ज़रूरत नहीं मा इसी ख़बर लाया हूं के सुनते ही सारी बिमारिया भाग जाएंगी क्या पहले मुझ खोल लडूखा लेकिन बात क्या यह अरे मा पहले मुझ खोल लडूखा बात मैं बताऊंगा ना यह ले तुभी खाप वारना बात सुनते ही तुभाग जाएगी और यह बचारा लडू यहां कहीं रह जाएगा मा के धारी लाल जी ने अपनी अंजु की शादी के लिए हा कर दी है मैं तु बहुत अच्छा हो बेटा तु बस जाकर गाउं को शादी का नियोता देया बाकी सब मैं देख लूँगा हाँ हाँ सारे गाउं को नियोता दे दूंगी लेकिन सबसे पहले अंजु के हाथ से शंकर जी के मंदिर में प्रसाद चड़वा होंगी मैंने मननत मानी थी ठीक है मा कल सुबा तुम अंजु को राधा के साथ मंदिर बेजकर प्रशाद चड़वा देना और हाँ मेरी तरफ से भी एक एलो का प्रशाद तुम्हारी तरफ से क्यों तु मंदिर नहीं जाएगा क्या अरे महा तुम ही ने तो कहा तो वक्त बहुत कम है कल सुम्ह मुझे शेहर जाना है शादी के सारा समान खरीद के शाम तक वापस लोटना है मेरी एक ही तो बहन है जो मांगे कि उसके लिए लाकर तुम्हारा उसे भी पूछ लूँ क्या अंजू अजू अब छुपने और शर्माने से काम नहीं चलेगा सबसे पहले तू अपने इस भाई को हुकम दे कि तुझे क्या क्या चाहिए इस खुशी के मौके पर तु चांद और सितारे भी भांगेगी ना वो भी लाके तेरी जोली में डाल दूँगा मैं आपनी अंजू को आपनी हातों से सजाँगा तुझे बहना ओ बहना ओ मेरे चारी बहना तुझको बहना ओ चांद तारों का गेना बहना ओ बहना ओ मेरे चारी बहना तुझको बहना ओ चांद तारों का गेना बहना ओ बहना ओ मेरे चारी बहना भाईया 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 भाईय कि का वो दूंगा मां ते पेजो सुरज साचम के जंदा के हाले देती वाली तेरी दम के देखेंगे दुनिया वाले होकर है राम से छादी रखाऊंगा मैं तेरी इस शान से अंगना में तेरे हो सुख के देरे तो सुख चाहे मुझी को पढ़े जितना सहेना तेरा प्यार मां ताकर कोई देना पहना ओ बहना ओ मेरी प्यारी पहना अंगना खज़ती आप बहने प्राद जडे को दाया ठीज़ती मां ठीज़ती आप करादा यह अंगना चेरे प्यारी प्यारी कि एक आप तो आप प्यारी झापत्म जिस्टा मिला, है तराजा सबाई उसने को दालत देखे, दुनिया की साई जब भाईया का आच जब पहना के तरह हो पहना के तरह हो पहना के तरह हो जब भाईया के तरह हो पहना के तरह हो पहना ओ बहना ओ मेरी प्यारी बहना तुझको पहनाओ चांदतारों का गहना बहना ओ बहना ओ मेरी प्यारी बहना पहना ओ बहना ओ मेरी प्यारी बहना और स्वीर्स आदरों के तरह हो प्रशाद और पुजा के लिए फूल और इसमें दोनों के लिए खाना अच्छा ज्यादा दिर मत करो अंधरा होने से पहले आशिरवाद लेकर घर वापसा जाना हाँ अच्छा मा चल जा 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 स्प्छाम हरा हरा कर जा तर हर प्रफ़ जईल एाँ! खप्यों में राघ हो जो ऑफ जा झाहँ वुट है जे ऊको भुट हराशिए, हुट! हुट! आघ हराशिए.. हाँ! उड बन दे ख जगाँ बन कर दोख इस तो जज आख प्रादा जी ये विचारे बहुत भूके लगते हैं तू जाके बादूर को बांदे अच्छा जी नो हाँ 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 प्रादा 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 हाँ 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 प्रादा हाँ कर दो करें मिल नधही भ्हुब है कि दिख ए झाया प्राम पिर मिल है इंक», सम् चाहु़ मोच्षा फिष़ जाल हो फिर ढाल वाज़ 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 हुआ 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 करे कि अकर दो ते भार जुटान चुटार, किया खिरे कि ते ले देएर तो, कि धुटार, और तुटार। आपके बढ़ी मेर्वानी होगी है दोखी बाइसा मुझे पहले ही बहुत देर होगी है अगर से अस्पताल नहीं पहुंचाया गया जिसकी जान में जा सकते हैं इंसाने किनाते कुछ तो सुचिए शाथ चीक वीचे बचाए चाँ चाँ आपकी बहुत बहुत मेर्वानी है यह थो मेरा फर्ज था चौशन दी में जासे यह देखो मां अंजु के माते का टीका गले का हार कानों की बालिया और हाथों के कंगर सब ले आया हूँ अच्छे हैं ना? अच्छे हैं बहुत अच्छे मां अभी तुने देखा ही क्या है वै तो अपनी अंजु के लिए सारा बाजार खरीद लाया हूँ यह देखो यह देखो सब से उपर शादी का लाल जोड़ा अपनी अंजु से पहन के जब दुलन बनेगी न तो चांदी शर्मा जाएगा तो ठीक कहता है कर्ट प्रादी शाई उन्जु करें तो जाएगा तो एद है वैरादी ब्रादी तो पररादी। एद जपना शुद पार्फ़ा जाएगा ऑल जाएगा वाएगा लेश़् वाँ आपटोपें शोली ओूराइ लूगिर से शोली टूजजा चालाइ लूजाएं इन्टरेव का टूखां एंटेड़ में लूज गयाँ लाई। बनादेर को जाँ कि झीचल, और को कि झीचल कर दो कर दो दो तस करता कर दो दो living कि मैंने तो सुना था कि तू हर समय हर जगा मौजुद होगा तो फिर तेरे होते हुए मेरी बेहन काई हाल कैसे हो गया इस बैचारी का क्या गसूर था क्या गसूर था इस बैचारी का यही यह तेरी पूजा करने आ रही थी अपने ने जीवन के शुरुआद के लिए तुझ से आशिवाद देने आ रही थी अरे यह किसा आशिवाद दिया तुने बोल वोता क्यों नहीं जवाब दे अरे तू क्या जवाब देगा लेकिन एक बा मैं उने कभी जिदा नहीं छोड़ूगा उनकी लाशे तेरे खभवला पर डाल दूगा वो दुनिया के किसी भी कौन में जाकर छुचाए मगर वो मुझ से नहीं बाच सकते नहीं बाच सकते मेरी प्रहन को तुट्यू पचा नहीं सका लेकिन कम से कम मुझे इतना तो बता कि मैं इसे लेकर अपनी माके पास कैसे जाओं कैसे जाओं कि कि हुआ हुआ टीका वो दूंगा टीका वो दूंगा माते पेजो सुरजी सा चम के चंदा के हाले जैसी बाली तेरी दम के देखेंगे दुनिया वाले होकर हैरान से शादी रचाओंगा मैं तेरी इस शान से अंगना में तेरे हो सुख के देरे दुख चाहे मुझे को परे जितना सेना बहना ओ पहना ओ मेरे प्यारी बहना तुखको पहना चांद तारों का गेना भाईया भाईया हारी तेरी बहना तेरा प्यार माँगो ना माँगो कोई गेना ना माँगो कोई गेना प्राइया यह जील के किनारे बेहोश पड़ी थी बगर अब ठीक है राधा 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 यह सब कैसे हुआ राभाजी तो चार आड़ी थे आड़ी थे, एल राधा र्चश वर यह से, रह जू हम पूआ है, आड़ी थास, भादा है मुआरी ना माँ़ी, बढ़ी, इमुआरी, त'ंस tut 16 माँदर के कि भादा तो प्या, प्यादा टो, प्यादा है प्राभा प्यादा है पुआरी, प्रादा है बेखल हुपान हे okay कि अब खुदों लुह भाले राद हुआग राद ह कि अबसा पाले घड़िस राद है कि लग याद भी कि अबस्वा है भाले बड़िस देस्ट हैं पुदोंग अबस्टा रहा है झाल करिछाओ वाल शाओ झाल वाल जाल कि याद है ना मैंने तुझसे क्या कहा था इन तीन कुत्तों को तो मैं तेरे पास ले आया हूं लेकिन मेरी कसम अभी पूरी नहीं हुई पदले की आग अभी तक बुझी नहीं है जब तक मैं वो चौथी लाश तेरे कदमों में लाकर नहीं डाल देता तब तक मेरी बेहन की आत्मा को शांती नहीं मिलेगी और उस दिन से मुझे अपने आखरे दुश्मन की तलाश है जब तक उसे मौत की नहीं सुना देता मेरा बदला पुरा नहीं होगा उसलिए मैं ने तुमसेखा था कि मैं तुम्हारे काबिल नहीं हो मेरा रास्ता अलग ए मेरे बंजील अलग है अगर कर देए बस यह नहीं यह सब्सक्राइब को मरे नशनिया कूल फोलीस को मेरे तलाश मेन जो अंजाम होनाय हो अब तुम ऐसा करो, जा कर सोचाओ, ठीके? ओकी सीमा, कर रात मेरे बारे में सब को जान लेने के बात भी तुम आपना पैसला नहीं बतला मैं नहीं चाहता कि मेरे वेज़ा से तुम्हारी सिंदकी बर्पात हो, इसलिए चाहरा हो, वुसर कि तुम आफकर देना, शंकिर हमें ... चनाजा... चनाजा... चनाजाले नहाज... चनाजा... ना जा, ना जारे, ना जा ना जखाके, दिल में सवाके उचेल दिया ना जारे, ना जा, ना जा अपना जाके, सकना जखाके जिन्यमी तबाखे इन्यजे दिया ूड़ ऐ हर्मोरे हर Дएति क olması दुछाब tutte मतबाए हर्मोरे हर्मोरे दबाद मिद तुछाब जिन्यमी पैसा जिन्यमी टाहन को勤ає तूने चजाए जी है है तेरे बैए जीवर चल दे जुने चिछारे अपना दुनाचे सबना दिखाजे दिल में समाचे यू चल दिया करते आपकैस् हमना दुनाफ जया है करुंग कर आरो कर दो कर और ओ मेरे प्याज आजा, अश्बों का वास्ता है, ओ मेरे प्याज आजा, अगर बेचेन सेलवाने, लेकर चराज आजा मेरे वाका ना बजा, अखिल ना मेरे दियारे कर दो, अपना दोना के सबना दिका के, दिन में समा के दिन चल दिया, ना जारे नाजा, चल दोब मेरे दियारे लाजरे, औ Execard झाल आजास्ता है, येमारे खिना उत Yesim करते हैं लगारो प्रभ्णा लग प्रचा लाते लग्मगोर लोग प्रफे प्रफे का लग्मगोर रहां लग्मगोर भारो प्रुप्ट में रखे लो अधा को दो भी है वो कहा है कहा है वो बोलती क्यों नहीं मा चले तो नहीं गए अब चुप क्यों है मा तु लेज़ बेटी कहीं वो चले तो नहीं गए तो यही है फिर मेरे पास क्यों नहीं है मेरे सामय क्यों नहीं है उन्हें बुलाओ मा मा उन्हें बुलाओ अच्छा बुलाते हूं मुझे पूरा बिश्वास था, तुम मुझे छोड़कर कभी नहीं जा सकते मुझे अपने प्यार पर भरोसा है, देवी मा के आशिरवाद पर भरोसा है उसी देवी मा के सामने मैं तुम्हें हमेशा के लिए अपना माना है मुझे बाचन दो, तुम मुझे छोड़कर कभी नहीं जाओगे कभी नहीं जाओगे, मैं तुम्हारे बिना जिन्दा नहीं रह सकती जिन्दा नहीं रह सकती आप और इस वक्त पुजारी जी, आज मैं बड़ी दोविधाना हूँ मैं आपके मन की हालत को समझता हूँ आज दिन में जो कुछ हुआ उसी के कारण आप परिशान है हाँ, आपने ठेक ही समझा अब आप यह बताईए मैं क्या करूँ करने वाले हम और आप पॉन होते हैं करने वाली तो यह मा है जिसके इच्छा के आगे किसी का बस नहीं चलता और फिर शंकरा तो नेक लड़का है वो तो ठीक है पुजारी जी मैं भी जानती हूँ कि वो नेक है लेकिन ऐसी और भी बहुत सी बाते हैं जोने आप नहीं जानती है लेकिन ये तो सब जानती है इससे कुछ नहीं चुपा है इसलिए जो कुछ भी हुआ उसे समा का आशिरवात समझ कर स्विकार नहीं उचित है आप है वकील सहब मिस्टर लीला राम चंदानी सीमा की पिताजी तमाम जमीन और जाइदाद की वसीयत इनके पास लिखकर छोड़ गए थी क्योंकि आप सब इस तरिवार का एक हिस्सा है इसलिए हम जरूरी समझते हैं कि वसीयत में लिखी हुई बाते आप सब भी जानने पर इस सारी जमीन जाइदाद की मालिक वह और दूसरी बात यह कि यह जाइदाद सीमा को उसकी शादी हो जाने के बात ही मिलेगी थैंकि वकील साहब जैसा कि आप सब जानते हैं आज से चार दिन बाद सीमा का अठारवा जन दिन है जबके सीमा बालिग हो रही है, शंकर से सीमा की शादी का फैसला तो हमने पहले आपको सुनाई दिया था, अब हमने दिन भी ते कर लिया है, सीमा का अठारवा जन दिन, मुंशी जी, आप शादी के तैयारिया शुरू कर दीजे चुडा के तुम है मेरी कसम तुम हो खाती काई सब्सम्हा जाना ना मेनं मिलाते मेरी उखियों से मिंद्यों, चुडा के तुम ही मेरी कसम मेरी कसम कैसे जाओंगा ता मन छुड़ा के कुझे न फाओंगा तुझे को बोला के मैं न तोड़ूंगा फंदन वफा के मैं अपने चुड़ा के चुड़ा के मुझे तेरी प्रशम तेरी प्रशम तुम्हे मेरी प्रशम कर प्रशम ड्राव मारी प्रशम तुम्हारा आखे मेरी है शक्रा तुम्हारा सारी जुनिया से वर्धन चुणा के चले आउने छुपके छुपके जरादे को तुम्हारा बुला के तुम्हे मेरी पसं मुठर तुम्हे मेरी पसं मुठर तुम्हे थे मेरी fed वर्यों मुठर तुम्हे मेरी ंच्रा तुम्हे Mens मुछ estásए YE Конr रिष ठुम्हे बुपके पाहम रब से बस एक दुआ ये करूं मैं, हर चलम में तुमारी रहूं मैं बस यही एक सपना हुनू मैं, देरे संसं जियू मैं मरूं मैं धूते ना सपने जिया के, जिया के रहूं दिल में मैं अपने पिया के, पिया के तुम ले मेरे कसम, मेरे कसम वहां मैं रख लू समा के, समा के तुझे रख दूंगा जग से चुपा के, चुपा के, तुझे रुघ में मैं अपने चुआ के, चुआ के मुझे तेरे कसम, तेरे कसम जाना राने मिलाके मेरी अख्यों से निंदिया चुराके चुराके तुम ही मेरी कसम मेरी कसम मुझे तेरी कसम तेरी कसम अरे यहां काली आई तुम मुझे नास्थिक हो क्या ने ने बगवान पर पूरा विश्वास है तो फिर यह भी विश्वास कर लो कि इस पवित्र स्थान पर आने वाला कोई भी खाली हाथ नहीं लगता भूले नाथ हरे की मनोकामना पूरी करते हैं तुम्हारे भी कोई मनोकामना है क्या तुम्हारी नहीं है क्या है तो फिर चलो मंग लेते हैं दोनों कि भूले ना जिस तरह तुन्हें इस जनमें शंकर को सीमा से और सीमा को शंकर से मिलाया है उसी तरह हर जनमें मिलाते रहना हर जनमें मिलाते रहना कौन हो तुम मैं कौन हूँ तुम कौन हो सिर्फ बाते हैं पातों का क्या सचाई तो यह है कि मैं कोई नहीं तुम कोई नहीं सब छलावा है कहते हैं ज्यानी कि यह दुनिया है सब धोका है जो के के बच्चे सीधी तरह बता कि तू कौन और यहां क्या कर रहा है कम दिखाई देता हो तो यह चश्मा पहन कर देखो कि मैं कौन हूँ मैं हूँ फकीर सादू स्वामी तार तार जी महराज लेकन बालत तुम कौन हो कि यानि के सादू और शैतान मुझे तो पनवागल लगता है पागल नहीं नाटक कर रहा है मुझे तो कोई पुलिस कादमी दिर्ख रहा है यहां जासुस लिकर रहा है तो फिर इसा सरदार के पास लेखंगे बहुता है लेकिन फॉर पुलिस कादमी नहीं हो सकता नहीं हो सकता अब पूछ लिजिए यही बताएगा आज से पूछते हैं कोने में तू इसका मूँ किदर है आज है खुल खुल गया मूँ अब बोल कौन है तू बताता हूं बताता हूं पहले थोड़ा पानी तो पीलू पाणिया पानी है मेरा नाम है लाल फटेहाल जिनदकी से तंग आकर मरने की कोशिश कर रहा था ठाकूजी क्या कहा तुम्हें टाकूजी टाकूजी एक पात फिर से कहो ठाकूजी यॉख हाई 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 डाकूजी सुना सुना अब बोल क्या कोशिश कर रहा था जीवन से तंग आकर मरने के कोशिद कर रहा है कि सब कुछ करकर देख लिया लेकिन किसमें नहीं देती है हाँ डाको जी सबसे पहले पानी में डूब कर मनने की कोशिश की लेकिन पानी इतना ठंडा था कि मन में से जादा जम जाने का डरता तो इसलिए उसके बाद रेल के नीचे कटने की कोशिश की तो फिर क्या हुआ लेकिन रेल गाड़ी नहीं आए पिर सोचा पहाड़ी से कूट कर जान दे दू लेकिन डाको जी इन पहाड़ों का भी क्या वरोजा कि हाथ पर तूटकर रह जाए और नहीं मरा तो क्या होगा अभी यह सोची रहा था डाको जी कि आपके करम चारी उठाकर मुझे आपके प कोई नहीं बचा कोई नहीं बचा अपने पहले भी कितने बेगुनाव को मारा है अब अग्वान की द्याय से आगे भी मारत रहेएंगे ताकुची अपनी बंदू की गूली सीने के पार उतार दो ना स्वारू जी सदार वो कौनसी कावत है जिसमें लंबे लंबे हाथ होते नस्वारू जी मैं तो समझता था कि दुनिया में सबसे बड़ा पागल मैं ही हूँ लेकिन ये सुसरा तो अपना भी बाप निकला सला नाको जी क्यों कीमती वक्त बैबाद कर रहे हैं इससे बाता तो बादमी हो सकती है ने ये तो आपके घर का अपमी है अरे पहले बाहर वा था को जी वरी ट्रेजेडी है लंबी स्टोरी है लब स्टोर फ्रेम कहानी जाता तो hijra aja three called he लड़का चला दोनों एक जगा आकर मिले लड़के में लड़की को देखा लड़की में लड़के को देखा आखे चार हुई दोनों को एक दूसरे के साथ प्यार हो गया प्यार यानि के लग कर दोनों ने गाने गाए जीने मंदने की कस्में काई सुक दुख के सपने देखे विए कुद्रत को कुछ और ही मनजूर था मिलन के ऐसे मदर्शनों में आचानक एक तीसरा आदमी इन दोनों के बीट में घुज गया बिलंड यानि के गुंडा गुंडा चैने के बैट टाकुची नहीं वो तो तुम्हारा भी बाप था उसने इन दोनों को हलक हलक कर दिया लड़का मिलने के लिए तड़ा बुठा लेकिन लड़क दीवार करी कर दी दोनों एक दुसरे के साथ मिलने के लिए तड़ पुठे दिवार से सब्टकरा तकरा कर लर्के के कपने तार तार हो गये अब आपी बताएं डाकुजी उसके बाद मन्हें के लावा मेरे पास कोई रास्ता बचा है एक रास्ता बचा है कौन सा रास्ता नाकुजी जाता है जीने वाला जीन सकता और मरने वाला मर नहीं सकता तार दापड़ की inst Bio Rem another तुझे कीड़े पड़े वो भी लंबे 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 कहते कहते मेरा मुँ थंक्या कहानी सुनाते सुनाते मेरी सास उखड़ गई मगर साला तूनी सुतरा डाकु का डाकु ही रहा हराम ए दिवान जी आप और यहाँ यहाँ पर क्या कर रहे हो और यह हुलिया क्या बना रखा है मैं दिवान जी नहीं हूं बेटा तुम कौन हो अब हम कौन हो गए पोपड़ाल कौन हो गया पोपड़ाल कोने पहचानते जगा बदलने से याद आज जाते रही मैं सचमुद दिवान जी नहीं हूं बेटा दिवान जी नहीं हूं तो को ना बताता हूं को नहीं है तो समझ गया ना? मैं सब समझ गया बापू, आप शेंता ना करो अपना ध्यान रखना मैं चलू? खायर रखना जा जा चलू देखते हैं मैं सबस्क्या Connor मैं सबस्क्राण एंक बापू, करादा भादा करादा भादा बादा करादा बादा पीज़ा जया माकबूल जी साफ, कौन था हूआ आद्मी? कौन अजमी साफ? वैसे अभी भी यहां से गया है? पता नहीं, आप किसके बारे हैं पूछे हैं साफ? यहां तो काम करने वाले दिन बर यह आय जाये करते हैं 20 वाद्मी साफ, मेम साफ तो जानती ही है मकबूल मैं उस आदमी के बारे में जानना चाहता हूं जो अभी अभी यहां से गया है पता नहीं मैंने देखा नहीं साब हाँ इतना आपको जुरूर बता सकता हूं कि यहां जितनी भी काम करने वाले लोग आते हैं सब उस सामने वाले गाउं के रहने वाले हैं क्या नमा उजगां का? सफिप बूद इस कौन है भाही? शुअ रेन अी जदकते हायाँ भाही है भाही है ज आख दुथखंग खीच शुच्बरत हाँ क्या नरन्हर के व्यखक क्या है युटिख्व का? ते हले हैंống जढो से लुदियों को आजिन को जो कि आपको अज़ा, राय को जब वाथ मांक बोल! मकबॉल जी साब कौन था वह आदमी साहा मैं आपको पहले ही कह जो गहाँ कि मुझे नहीं मालूम और आप फिर भी कौन था वह आदमी का मुझे नहीं मालूम पताता है कि मही मुझे नहीं मालूम नहीं मालूम पता कौन था वह आदमी पताता है पुष्याम! ओद दम्सक्राइब? मकBUL! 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 म، म, म, खद दम्सक्राइब? ... और रे जिए गेजिए बखले लाँ! मकBUL? का हुआए असे? ब यह भे एकिस्या अदिने से गल्यमा है नहीं रिमी पहने लेकने कुसे है उसी ने जिससे थोड़ी देर पहले कहरे सिंग मिर्ने अ केहर सिंग, वो डाकू, यह क्या कहर हो तो, मैं ठीकी कह रहा हूं, रानिमा, कोई न कोई तो जरूर है इस हवेली में, जिसका केहर सिंग के साथ संबंद है, काश मुझे उसका नाम बता देता, मैं काश तो मुझे उस आदमी का नाम भी बता देता शंकर, यह सब क्या हो रहा है, मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा है मगबूल की मौत का मुझे बहुत अथसूस है, लेकिन मरने से पहले हूँ, मुझे बहुत बड़ा ऐसान करके है ऐसान? आसिमा, उसने मुझे उस शैतान का नाम बता दिया, जिसकी मुझे कब से तलाश थे? कौन है वो? कहर से, जो तुम्हारा दुश्मन है, और मेरा भी अच्छा हुआ तुम्हारे प्यान ने मुझे हैं रोक लिया, नहीं तो आज भी भटकता रहता अब तो शादी की तैयारिया भी सुरू हो चुकी है, सारा खेल भी करता नजरा रहा है जी, अब क्या होगा? भई होगा मुझे जी जो पहले एक बार हो चुका है मैं नहीं चाहता तक की खोन खराबा हो लिकनी ये कंबक्त बुढ़िया साली ऐसे नहीं मानने वाली है मुझे जी, कहर सिंग को खबर विजवादों की वो तैयार है मैं शादी के मंड़क को संशान बना दूगा जाक कर दूगा उन लोगों को तो मेरे रास्ते में आएंगे मेरे जीते जी सीमा की शादी कहर सिंग से होगी और सिर्फ कहर सिंग से ही होगी जिवान जी वही होगा जो आप चाहते हैं क्योंकि अब सब चक्कर समझ में आ गया है वो खबर लाया हूँ जिसे पढ़कर आप भी चक्कर खा जाएंगे देखे अब आएगा उन पहार के नीचे जी मैं इंस्पेक्टर खान माफ कीजिगा मुझे यहां इस तरह आना पड़ा लेकिन ड्यूटी इस ड्यूटी यह रहां शंकरा की गिरफतारी का वारंट शंकर साथ के लिए वारंट आपको के गलत फही हो इंस्पेक्टर यह तो बड़े भले आदमी है और इनका वारंट यह कैसे हो सकता है मुझे लिए और कुछ बोलने की जरूरत नहीं है इंस्पेक्टर चलिए इंस्पेक्टर खान आपके साथ इंस्पेक्टर चंदरकान नहीं आए अच्टर हाँ लोग अजाई घाँ लुट प्रभ प्रूफ लुट हुट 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 कि अधर कि अधर क्या देख रहा है इधर में वही है और उधर में वही है अच्छा तो तु ए हवेली का नया चौकीदा कर लेने निकला था वो भी कैर सिंग से किस सोच में पड़ गया तु तु क्या समझता था के कैश सी आथ उसे बच जाएगा वगर नहीं कैसे बचेगा आज तक कोई नहीं बचा है केर सिंग जिसे चाहे जहां चाहे जब चाहे जैसे चाहे मात सकता है यफीन नहीं आरा ना कोई बात नहीं मरने के बाद आ जाएगा कसम बंदू की अब तो गोली चलाने ही पड़ेगी कि अबाल नहीं मोंगा ए की प्रूहाँ तर टा चाहे जहाँ जासे ासाओजर झाएगञ़ँ कि अबालस अबालना ही कि ए उड़ इना प्रोड़। हुआ हुआ है हुआ हैं! कायर की अलाद, शामने या, दुनिया की प्राइट, शामने या, कोई ताकर तुझे मेरे हाथों से नहीं बचा सकती, आज तुझे ऐसी मौत मारूंगा, जिसे देखकर शैतान भी काफ उठेगा, सामिया, आ गया, आ गया, इतना चिल्ला मत, गोली भरने में थोड़ी सी देर क्या हो गई, कि तु समझा के कायर सिंग मौत से डर गया, बगर न कि आए ऌए पूद कायर से बना वसी आए यजा मैं कायर नहीं कि अए, भजो कि ए की खढ़ा से कींवार से इतना भी काम, दो गुपने अपन पपने अपने तीन साथियों कि अपने अपने आपके आपको अपने तो मिल्वड़ने ना कर दो देन जब तुने अपने तीन साथियों के साथ एक मासूम लड़की की इस्सत्रोटी थी और उसे मार दिया था मैं उसी मासूम का भाई हूँ उसी दिन से मुझे तेरी तलाश थी आज तु मेरे हाथ से नहीं बच सकता बच गया रहा है जदकी मैं पहली बार तु लड़कर का किसी नहते हैं पर वघया का झाओ श्हख काउम तर प्लक अपरम का प्लक ने आत्मी खोटा होता है जैसे कि ये बहुत बारा साले मुझे मारने आया था और खुद अपनी मौत बन गया साला अस्वारू जारा निकाल पर अस्वार इसका फैसला कर देते हैं बहुत पर पड़ा ये लो सर्दार ठीक आ गई तो ठीक बढ़ना का संबंदू के आ गई तो ठीक बढ़ना कसम बंदू के लिए ठीक आ गई नस्वारू ये तो सला बड़ा किस्मत वाला अब तो इसे नहीं मार सकते हमारे असुरू के खिलाप है प्राण और वचन आते जाते हैं अहां बहीं जर्दा प्राण जाए पर वचन ना जाएं गलत फिलकुल गलत वचन भी नहीं जाएगा प्राण भी जाएंगे लेकिन फिर कभी पंकर और साले को तैखाने में चौड़ू नस्वारू लगता है इसकी किस्मत में हमारा प्या देखने लिखा है कि दिवान जी आप खागे ना तुम्मित होगा क्या मतलब चक्कर यह गोल माल है यह दिवान जी है मुझे से नस्वारू हमने सोचा है बहुत अच्छा सब्सर करें असलिए तुछ तुछ से बहुत प्यार करता हम कुछ से राय नी है धूक हुक्मितार अंस्वारू जब जानता है हमारी शादी की तारीख नजदीक आ रहे हैं वो तो ठीक है पर एक बात बताना स्वारों हम इन कपड़ों में शादी करते हुए अच्छी लगेंगे नहीं नहीं ना इसलिए हमने सोचा है कि हम यह भारी भारी कपड़े यह बंदूक अकैती कटल सब छोड़ेंगे और हम यह लंबे-लंबे जूओं वाले बाल भी कटवा देंगे तुने पिताजी को देखा हैं जी कितने अच्छे कपड़े पहनते हैं हम भी शादी के बाद आदमी की तरह क्या बोलते हैं जेंटल में की तरह रहेंगे हम सब छोड़ देंगे नस्वारू सब छोड़ेंगे पर एक बात की चिंता हमें बहुत खाय जा रही है किस बात की चिंता सरदा नस्वारू हम सब कुछ छोड़ सकते हैं सब कुछ लेकिन नस्वारू यह जो ते लेकिन बहुत सोच विचार के बार हमने इसको भी छोड़ने का एक रास्ता धूंड ही दिया है वह कहावत क्या है जिसमें बासूरी बचती है ना रहेगा बास को ना बज़ेगी बासूरी गलत बिल्कुल गलत ना रहेगा नस्वारू ना रहेगी नस्वारू है हम ठीक क्या रहे हैं नस्वारू निकाल डिव्या आज आखरी बात तेरे इसामने सूंग लें जलन नहीं सरदार मैं मर जाओंगे तरदार नस्वारू नस्वारू दुनिया तो आनी जानी ओंए रहे एक दिन तो सबने मरना है सबने मरना है वो कहावत क्या है जिसमें सब कुछ आज ही होता है मुझे कुछ नहीं मालूँ सब कहावत अब भुरू गया अपनी बारी आई तो सब कुछ बूर गया अच्छा है लेकिन बुझे याद है सुनवाय जो कल करें आज कर जो आज करें से अब रख भी यह और ख़डा हो जाब वहाँ वहाँ अज़र आ गई तो ठीक वरना कसम बंदूग के नहीं आएगी नहीं देगी यह निस्वार नकली है होने दे मगर गोली तो असली है आ गई तो ठीक वरना कसम बंदूग के मंगलू जी सरदर अच्छा सा गड़्धा खोद के दफन कर देना साले को तीपिया के साथ पड़ी कावते सुनाता था मेंड़ कहीं का हाँ कि अगा है झाल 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 सब्सक्राइब पुटे अरे लगना उससे चल कर आ रहे हैं दोपाश चैन की सास लेने दे पेतर सास लेने के लिए महार पूरा मेदार पड़ा है यह हमारे सर पे क्यों खड़ी है मैं खड़े ले हूँ ख़ा हूँ यकिन ने आता तो मैं फोल के दिखाओ मुझे मालूम है तुझे शर्म आ रही है न बुटे तुझे तुलन की तरह शर्म आ रही है कोई बात नहीं मैं खुदी खोले देता अरे तू अभी निकालता हूँ तेरी रंगीन में जाती अरे दो सामर हूँगा और साखिन हूँगा अंशे जी बकवास बन किजिए और सिधा पुलिस के हवाले कर दीजिए इसे पुलिस के हवाले मत किजिए दिवान जी यहां के पुलिस किसी काम की नहीं है शंकर तुभे तो पुलिस करिफटार करके ले गई थी घर की पुलीस थी सीमा जैसे ले गई थी वैसे छोड़ दिया मैं समझी रही समझाने के लिए इस हवेली में दिवान जी जो है क्यों दिवान जी इसे समझाई यह लेकर लेकर वड़ा तुम आक ऐसे ले लगता है आपको मेरे आने से खुशी नहीं हुई है आपको तो खुश कोशिश कीजिए शायद खड़े हो सकते हैं बेटा तुम्हें क्या हो गया है दिवान जी खड़े नहीं हो सकते हमने कितने इलाज कर आई डॉक्टर रैध हकीम सब कोशिश करके हाथ दे लानीमा अगर आप जज़त दे तो क्या मैं एक छोड़ी सी कोशिश करके देखो वो क अचानक ही दौई मिल गए क्या बात करतो बेटा मैं सच मुझ खड़ा हो सकता हूं घड़े क्या दिवान जी आप तो भागे लगेंगे कि अगर अगर कि अगर कि अगर कि कि अपर तू ओपर लान लाए तुम्हारा बाप इंस्पेक्टर चंदर कांथ कि अपर दिन राजा साप का खून हुआ उसी दिन मुझे शक हो गया था यह काम अकेले कैंसिंग का नहीं है इसके पीछे जुरू को बड़ी साजिश है कि दिवान जी के रूप में ये शैतार अपने बेटे कहर से और आपके इंगदारों के साथ मिलकर इतना बड़ा खेल खेल लिए जिंदकान जी आप क्या कहरें मेरी जुक्कु समर में निहारा यह ठीक कह रहे है रानिमा इस आदमे ने अपने भाई के हमशकर होने का फायद कि आपकी ये हालत ये आप में कौन है ये नाला एक मेरा चोटा भाई है रानिमा इसके सुरत मुझसे जरूर मिलती है लेकिन दिल का ये काला और दोखे बाज आदमी है सालों से इसके नजर इस हमेले के दौलत पर ती जिसको आसिल करने के लिए उसमें अपने बेटे कैंसी के साथ ये पूरा जाल बिछाया है जिसमें मुझसी और आपकी बहन के बच्चे विशामी लहरा नहीं मांगा मेरी घर में इतना बड़ा मुझसे धोका होता रहा और मुझे पता भी नहीं चला जन्द काम जी इन सबको मेरी नजर से दूर कर दीजें मैं इनकी सूरत भी नहीं देखना चाहती लेगा ये सबको यहां से ले तो जाओंगा लेकिन अभी नहीं इनके साथ साथ मुझे एक जो आज मैश्म ऑरात में जाइक जिसका नाम है कहर से जो आज अज तक सीमा के साथ शादी करने के सफने देख रहा है मैं आज सीमा का चनमने में और आपके इच्छा थी कि आज कहरसी जरूर आएगा मैं भी यही चाहता हूं रानिमा क्योंकि इसने मुझसे कहा था कि सिमा की शादी कहरसी से तरके दिखाएगा मेरी नजरों के सामने इसलिए उसे मुझे आग तक जिंडा रखा लेकिन आज उसे पता चलेगा जीत हमें साथ सचाई की होती है सिमा की शादी होगी आज ही होगी वो भी शंकर के साथ होगी और तेरी नजरों के सामने होगी कि पयोगी ईखादय मेंसा वोगी वोगी यारों के सामने होगी पि व邊没有 यारों के सामने होगी कि ओग वोगमें सामने हुएएशब पाला राहा गLove क्षruk कि यारण त. बेटा आपो मैं आगया आगया मैं अले पागल होगा है यह लोग दिया रचाया जाला है हो इन अक्कल के दुश्वलों को यह नहीं मालूम कि इस बंदब के नीचे बैठने का अधिकार सिर्फ एक इंसान को है चेहर सिंग को सिर्फ चेहर सिंग को आपने वो त्रावत तुने होगी जिसकी लाठी उसी की भैश्वास मैं जानता था कि कहर सिंगे होते हुए यह सामी कभी नहीं हो सकती है मैं जानता था दुन धनलों आएगा आखिर तुन मेता किसका है आँ बापू मैं तो पैदा ही तेरा नाम रोशन करने के लिए हुआ हूँ और वो तभी होगा जब मैं इन सानों का नाम अनिशान हूँ विटा सुना भाई लागू सासुना हूँ क्यों कि देखाने से भाग कर ब्या रचाया जा रहा है लेकिन मुझे बड़े अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि इस जिन्दगी में तेरा ब्या नहीं हो सके मुझत जब जिन्दगी नहीं रहेगी तो प्या कहां से होगा यो पंड़त मुझत एक्राइब भूआ झाल टूए यजचा लुटना टारी है व क्लिकीन न चाहते हैं, जुट हैं खो करती हैं, तो मैंodarा टूप मेरारी हैं तो झाल का भारी हैं तो चाहते हैं जड़ जाखने हैं। कर दो कर दो कि चर दोटेंग मोड़ा है Suddenly a लाओ बाइडर कर दो दो कर दोट्ट च्टनो झाहा है स्थाओ प्रोट फर दोटी जो प्रोटी अगर वाँ अ पर दोटीजदे ड्राओ बाद दोटी दिए एझ वटे जिए चर दोटी। है झाल! आंओओओच कड़एा! हाznओश को तक MAX들이 हुआँ! थाणओछ को जफ दोगा। तच्छ कोसा है कि आयों हुआ氏! वाल करता है तो आद यहां पला हुआ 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 ह करना हमां थो फॉड़ु मुझे मालुपर मेरा अत्रखाइब से तरहाँ हरा नियुक्त कि अगर तुम्हारा चोर मामा काई पर मिल जा तो उसको मादना दोसों लेकिन गिनना सिर्फ बीस तो हो जाते हैं शुरू है हुआ एका मँब contar Chris कि कह वर हुआ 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 quand आप untold कि अohn blessing कि दो, दो जो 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 अजह साइब कि आख भाई्ट झाज्ड नजड़ कि अजड़ माई थे फिफ फड़ कि अजये,ट रख रख! हुआ! हुआ झाज़! हुआ झाज़! कर ублиॉम ररे कर ऐγर में रो med कर दो कर दो जो कर forecasts युम युम्म प्रिंट कैस को प्रिंट कर दो कि स during कि मुण लग अपनल कर पोल फताफंगा ज호, ऑठनल jus वाल लगकट को चुछ लाक आपुर準 सड़के बिर्लाइब हुआ है झाल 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 रगसे बसे के दुआ ये फरूमे हर जदम में तुम्हारी बहूमे बस यही एक सपना बुनूँ मैं तेरे संसंचियों मैं मरूँ तेरे संसंचियों मैं मरूँ इसमा बुआ है अजाए इसमा अज़ू अजयों मैं मैं यही एक स्थाओ आप पुजारी जी है ना हाँ बैटा मैं ही वो भागहिन पुजारी हूँ जो तुम्हारी शादी के साथ फेरे पूरे नहीं करवा सका था इसका मतलब मैंने जो कुछ देखा वो सपना नहीं था जब तुम्हें मुझे पैचान लिया तो यह सपना कैसे हो सकता है यह तो प्रभु की लीला थी बगवान ने तुम्हें याद दिलाने के लिए तुम्हारे पिछले जन्म के पिहास को दोराया है और यह सब सीमा की लगन और सचे प्रेम का फल है जिसने मुझे पाने पिलाया और जो मुझे आंटक लिया वो सीमा थी हाँ बेटा वहीं सीमा है उसने मेरी बेहन के घर जन्म लिया और फिर बच्पुन में एक दिन मुझे कहने लगी कि बाबा मेरा नम सीमा रखना नहीं तो मेरा शंकर मुझे था कि हमारे आंगम में तुम्हारे जन्म जन्मांतर का प्यार पल रहा है और मुझे विश्वास हो गया कि तुमने भी कहीं ना कहीं दूसरा जन्म ले लिया है तुम जरूर आओगे तुम्हे कि अच्छान लिया था परसों से तुभारा ही इंदिजा तो कर रही थी इसलिए जान भूच कर तुभे यहां पकलाई ने पिछले जनम में इसी मंदर में हरवान से मांगा था कि तुम मुझे हर जनम में मिलो और मुझे पूरा विश्वास था कि तुम मुझे यही मिलोगे कि में प्रॉइ जिए रो इहां तुमीं तुम में तुमीं तुमीं इवा संपन्व अळु झाल झाल